जय माता दी। स्वागत है आप लोगों का Vyanjan Vatika Rasoi में। आज मैं आप लोगों के लिए नवरात्रि स्पेशल में लेकर आई हूँ साबूदाने की टमाटर वाली खट्टी मीठी बहुत ही स्वादिष्ट खिचड़ी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। साबूदाने की खिचड़ी बनाने के लिए चाहिए साबूदाना, एक कप उबले हुए आलू, सात से आठ छोटे पीस, मूंगफली दाना आधा कप, मूंगफली का तेल एक बड़ा चम्मच, टमाटर एक बड़ा बारीक कटा हुआ। बाकी के मसाले में लेंगे जीरा आधा चम्मच, नमक फलाहारी नमक एक चम्मच, लाल मिर्च पाउडर आधा चम्मच, करी पत्ता थोड़ा सा, एक हरी मिर्च बारीक कटी हुई और धनिया, हरी धनिया के पत्ते थोड़े से, शक्कर एक बड़ा चम्मच। अब सबसे पहले हम एक बाउल लेंगे, उसमें मीडियम साइज़ का साबूदाना डालेंगे और उसे अच्छे से वॉश कर लेंगे और पानी में पूरा डिप करना है और उसके बाद फिर उसका पानी निकाल देना है। थोड़ा सा पानी उसमें रहने देना है जिससे कि साबूदाने अच्छे से सॉफ्ट हो जाएंगे। ये देखिए, इतना पानी रहना चाहिए। अब इसे ढककर पाँच छः घंटे के लिए रख दीजिए। ये देखिए, इस तरह से साबूदाने तैयार होना चाहिए, तभी आपकी खिचड़ी परफेक्ट बनेगी। अब गैस ऑन करेंगे, एक पैन रखेंगे, उसमें मूंगफली का तेल डालेंगे, जीरा डालेंगे आधा चम्मच और हरी मिर्च डाल देंगे, करी पत्ता डाल देंगे। गैस को मीडियम आंच पर ही रखना है आपको। इन सबको भुनने के बाद मूंगफली पीस कर डालेंगे। हमने मूंगफली का पाउडर बना लिया है दरदरा। पहले मूंगफली को बिना ऑयल के थोड़ा सा भून लिया था, उसके बाद उसे दरदरा पीस लिया है। अब इसी में हम टमाटर डाल देंगे और अच्छे से सॉफ्ट होने तक भून लेंगे इन सभी चीज़ों को। नमक डाल देंगे। नमक डालने से टमाटर जल्दी पक जाता है। अब इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर देंगे और ढककर रख देंगे दो तीन मिनट के लिए। ये देखिए, दो तीन मिनट हो चुके हैं, टमाटर सॉफ्ट हो गया है। अब इसमें बाकी की चीज़ें डाल देंगे। उबले हुए आलू डाल देंगे छोटे छोटे पीसेस में तोड़कर, या आप क्रश कर कर भी डाल सकते हैं।
अब इसमें लाल मिर्च पाउडर डाल देंगे। लाल मिर्च की जगह आप काली मिर्च का भी यूज़ कर सकते हैं। और अच्छे से सभी चीज़ों को मिक्स कर लेंगे। अब इसमें शक्कर डाल देंगे। इससे टमाटर का खट्टापन और शक्कर दोनों का कॉम्बिनेशन जो रहेगा उससे खट्टा मीठा टेस्ट आएगा। काफ़ी टेस्ट को इम्प्रूव कर देती है टमाटर और शक्कर। अब इसमें साबूदाना डाल देंगे। देखिए कितना बढ़िया साबूदाना गला है। एकदम एक एक पीस अलग होना चाहिए। इस तरह से आप गलाएंगे तो आपका साबूदाना भी इसी तरह से अलग-अलग पीसेस में रहेगा। आप उसको पानी निकाल कर चार पाँच घंटे के लिए गला दीजिए तो काफ़ी अच्छे से सॉफ्ट हो जाएगा साबूदाना। आप सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। साबूदाने की खिचड़ी हम कई बार बनाते हैं, लेकिन आप एक बार टमाटर वाली खिचड़ी बनाइए, आपको काफ़ी पसंद आएगी। ये देखिए अच्छे से मिक्स हो गया है। चार पाँच मिनट पका लेंगे हम इसे। अब साबूदाने की खिचड़ी पूरी तरह से पक चुकी है। अब इसमें हरा धनिया डाल देंगे और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये देखिए कितनी बढ़िया खिचड़ी तैयार हुई है। आप भी इसे एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए। और यदि आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। कमेंट बॉक्स में कमेंट कर कर बताइए कि आपको मेरी यह रेसिपी कैसी लगी। धन्यवाद।